Hello everyone, you are welcome to Bestnotes tutorial. और आज हम कर रहे हैं कंप्यूटर का पार्ट सेकंड। तो पार्ट सेकंड 51 क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। The dash controls communications for the entire computer system. तो जो कंप्यूटर सिस्टम का जो पूरा कम्युनिकेशन होता है वो कौन कौन चीज़ कंप्यूटर पे कंट्रोल करती है। तो आप इसे एक अपोजिट वे में भी आप लोग इसे याद कर लीजिए कि जो दोनों तरफ को आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड का वर्क क्या होता है। ये कम्युनिकेशन जो कंप्यूटर सिस्टम है पूरा, उसका जो पूरा कम्युनिकेशन है, मींस कोई चीज़ कैसे फंक्शन करेगी वो मदरबोर्ड कंट्रोल करता है। मींस आप लोग जैसे ये आप लोगों का क्या है, कंप्यूटर है, यहाँ पे आप लोगों का ये कीबोर्ड है और यहाँ पे आप लोगों का ये क्या है, माउस है। अब ये माउस या ये कीबोर्ड किस तरह से कंप्यूटर का जो प्रोसेसर है उसके साथ में कम्युनिकेट करेगा, मीन्स जो भी प्रोसेसर बताएगा वो इन चीज़ों को किस तरह से कमांड करेगा। ये लो, ये दोनों चीज़ें, तीनों चीज़ें, जैसे प्रिंटर हो गया, सारी चीज़ें किस तरह से काम करेंगी, ये सारा काम किसका होता है, मदरबोर्ड का होता है। तो अगर आपको हिंदी में ये क्वेश्चन दिखता है कहीं पर तो आप लोग समझ सकते हैं, इसीलिए मैंने पूरा हिंदी में इसे एक्सप्लेन किया है। तो जो कम्युनिकेशन करता है, कंट्रोल करता है कम्युनिकेशन को, वो मदरबोर्ड करता है। तो मदरबोर्ड बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब चलते हैं आगे। USB is which type of storage device. तो जो यूएसबी है वो किस तरह की स्टोरेज डिवाइस है, तो आप लोगों को याद रखना है, ये आपकी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है। यहाँ पे जो यूएसबी है, यूएसबी की फुल फॉर्म भी आप लोगों को पूछी जाती है, तो इसका आप लोगों को इसे नोट डाउन भी करना है। Universal serial bus, universal serial bus इसकी फुल फॉर्म होती है। Is a secondary type of storage device which is used in all computers, laptop and mobiles. आप लोगों ने देखा ही होगा यूएसबी, आप लोगों को पेन ड्राइव आप लोगों को पता ही होगा, ठीक है। तो ये पेन ड्राइव जो होती है, ये इसको हम यूएसबी के नाम से जानेंगे। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या है इसकी full form, universal serial bus. ये आप लोगों की सेकेंडरी डिवाइस होती है। Dash provide expansion capability of computer system. तो आपका होता है स्लॉट्स। स्लॉट्स आप लोगों ने कंप्यूटर के अगल बगल देखा होगा, जो साइड में होते हैं, जैसे जो आ, जिसे छोट ऐसे ही नॉर्मल भाषा में हम बोलते हैं चिप, चिप लगाना, या जो मेमोरी कार्ड आप लोगों से बोल रहे हैं मेमोरी कार्ड जो होते हैं, ठीक है। तो मेमोरी कार्ड के लिए स्लॉट्स बने होते हैं। स्लॉट मीन्स अगर इंग्लिश में देखें तो जगह होती है, तो इस तरह से कुछ स्लॉट्स बने होते हैं जहां हम क्या करते हैं, मेमोरी कार्ड डाल के स्टोरेज जो एक्सपेंशन, एक्सपेंशन मीन्स होता है बढ़ाना। तो कोई भी अगर हमें किसी चीज़ की मेमोरी बढ़ानी है, किसी कंप्यूटर की मेमोरी बढ़ानी है, या आप लोगों ने देखा होगा कि मोबाइल की हमें मेमोरी बढ़ानी होती है, तो कुछ स्लॉट्स होते हैं, उससे हम क्या कर लेते हैं, जो कैपेसिटी है कंप्यूटर की वो बढ़ा देते हैं।
What happens when you boot up a PC? तो बूट मैंने आप लोगों को कहा था कि बूट जो है वो जब भी हम बूट करेंगे किसी कंप्यूटर को वो तो उस टाइम पर क्या होता है, portions of operating system are copied from disk into memory. तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम के क्या है पोर्शंस है उन्हें हम कहाँ डाल देंगे, भाग है जो वो disk, from disk to memory, तो डिस्क से वो कहाँ चली जाती है, सारी चीज़ें मेमोरी में चली जाती हैं। What are two examples of freeware? तो फ्रीवेयर के दो एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं, वो हैं आपके instant messaging and Google tool bar, ये दोनों के दोनों आपके फ्रीवेयर में आते हैं। नेक्स्ट है आपका which of the following are advantage of C D ROM as a storage media. अगर हम सी डी रोम यूज कर रहे हैं तो उसके एडवांटेज क्या-क्या होते हैं। C D ROM is an inexpensive way to storage large amount of data and information. अगर सी डी रोम जो है उसका एक एडवांटेज ये है कि ये इनएक्सपेंसिव वे है, मीन्स ये हमें सस्ते में यूज करने के लिए मिल जाता है। Codes consisting of bars और lines of varying widths और length that are computer readable are known as a bar code. Bar code आप लोगों ने देखा होगा कि आज की डेट में आप जो भी शॉपिंग करते हैं, जो भी चीज़ें होती हैं, उसमें एक लाइन इस तरह से पड़ी रहती है और उसे जाके हम क्या करते हैं, उसे स्कैन करते हैं तो सारी इन्फॉर्मेशन उस प्रोडक्ट से रिलेटेड जो होती है वो कंप्यूटर में फीड हो जाती है। तो बार कोड आप लोगों को सारी चीज़ों में आजकल जो होते हैं बार कोड ज़रूर आप लोगों को देखने को मिलता है। तो जो बार कोड होता है वो अगर इस तरह से आप लोगों को पूछा जाएगा कि जो लाइंस बनी होती हैं बाहर किसी प्रोडक्ट पे और वो कोड है तो उसे हम क्या कहेंगे, बार कोड कहते हैं। The unit M I P S is use to measure the speed of, जो एम आई पी एस है वो प्रोसेसर की स्पीड के लिए यूज़ होता है। बस आपको सिंपली इतना याद रखना है, प्रोसेसर की स्पीड के लिए क्या यूज किया जाता है, M I P S. M I P S की जो है फुल फॉर्म, फुल फॉर्म जितनी मैं आप लोगों को बताता चल रहा हूँ, आप लोगों को इसे खुद से एक लिस्ट बनानी है और उसे याद भी रखना है नेक्स्ट टाइम के लिए। तो आप लोगों का जो एम आई पी एस है उसको हम बोलते हैं मिलियन इंस्ट्रक्टन, इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड, ये आपकी इसकी फुल फॉर्म है, मिलियंस इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड, ये आपकी एम आई पी एस है। तो प्रोसेसर की जो अगर हम नापेंगे कि ये कितनी स्पीड से काम कर रहा है कोई प्रोसेसर, तो उसे हम एम आई पी एस में काउंट करते हैं। A prescribed set of well-defined instructions for solving mathematical problem is called an algorithm. एक एल्गोरिदम क्या होता है? ये एक set of well defined instruction है जो कि मैथमेटिकल कोई भी अगर प्रॉब्लम अगर कंप्यूटर में है, या प्रॉब्लम का मतलब है कोई भी काम अगर हम कंप्यूटर में मैथमेटिक्स से रिलेटेड कर रहे हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम एल्गोरिदम कहते हैं। तो आप इसे दोनों तरफ को आपको याद रखना है, एल्गोरिदम किसे कहते हैं, और अगर हम सेट ऑफ वेल defined instruction for solving mathematical problem, तो उसे हम क्या कहेंगे, आपका एल्गोरिदम कहते हैं। Which of the following virus overtake computer system when it boots and destroy information? ये आपका स्टील्थ वायरस, वायरस कोई भी जो बग होता है उसे हम वायरस कहते हैं। और वायरस भी एक तरह का क्या बन जाता है, अंदर जाके एक तरह का एप्लीकेशन की तरह काम करना शुरू कर देता है। तो आप लोगों ने इसे बहुत ही कॉमन अब एक वर्ड हो गया है कि मोबाइल में क्या आ गया है, वायरस आ गया है। इस तरह से हम, हमें इस वर्ड से हम ऑलरेडी अवेयर हैं, हमें इस वर्ड का पता है। लेकिन जो स्टील्थ वायरस है, कई तरह के वायरस के बारे में हम बात करेंगे आगे भी, आप लोगों का काफ़ी टाइप के वायरस की बात करेंगे। तो यहाँ पे आपका स्टील्थ वायरस, तो स्टील्थ वायरस का पर्टिकुलर जो काम है वो क्या करता है, वो करेगा अगर आपके कंप्यूटर में स्टील्थ वायरस आ गया है तो अगर आप बूट करेंगे तो वो पूरी इंफॉर्मेशन को ही डिस्ट्रॉय कर देगा। Dash converts and executes one statements at a time, तो वो था आपका इंटरप्रेटर। तो इंटरप्रेटर क्या काम करता है, interpreter converts and executes one statement at a time. Next is the primary purpose of an operating system is, जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका जो प्राइमरी पर्पस है, क्यों बनाया गया है या उसका काम क्या होता है ऑपरेटिंग सिस्टम का, to make the most efficient use of computer hardware. जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कंप्यूटर हार्डवेयर का को अच्छे तरीके से काम करवाने के लिए बना हुआ है। Next is you can you can not close M S Word application by from file menu choose sub menu. यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि जो एम एस वर्ड फाइल आप लोगों ने खोली होगी कंप्यूटर में, अगर आप लोगों ने नहीं खोली है तो सिंपली आप लोग क्या करते हैं कि जब एक एम एस वर्ड फाइल होती है तो उसे हम फाइल मेन्यू से चूज़ करके क्लोज़ मेन्यू को यूज़ करके आप उसे क्लोज़ नहीं कर सकते। यहाँ पर आप लोगों को बटन मिलेंगे इस तरह के, तो आप जब तक इसे क्लोज़ यहाँ से नहीं करेंगे तब तक ये क्लोज़ नहीं होगा। बहुत ही सिंपल एक क्वेश्चन था, लेकिन जो लोग कंप्यूटर के यूज़ टू नहीं है वो इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। तो आप लोग इस तरह से, और अगर आपको इसको बंद करना है तो आप simply alt plus F four भी, ये पूरा आप लोगों को याद रखना है, ठीक है, ये पूरा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। आप लोग ऑल्ट प्लस एफ फोर दबाएंगे तो जो मेन्यू है वो अपने आप ही बंद हो जाएगा। कंप्यूटर में कोई भी एप्लीकेशन खुला है, अगर आप ऑल्ट प्लस एफ फोर करते हैं तो बंद हो जाता है। ये क्लिक एक्स बटन, मैंने कहा यहाँ पर कि एक्स बटन होता है आप लोगों का, इस तरह से तीन बटन आप लोगों को साइड में मिलते हैं कंप्यूटर में, तो इससे क्या होगा, टाइटल बार से बंद हो जाएगा। Choosing file menu and exit sub menu, तो आप लोग क्या करेंगे, अगर एग्जिट यहाँ से कर लेते हैं, फाइल मेन्यू में जाते हैं, यहाँ पे फाइल होता है, तो फाइल मेन्यू में अगर आप नीचे जाएंगे और एग्जिट अगर आप लोग जाएंगे तो तीनों तरीके से आप क्या कर सकते हैं, एम एस वर्ड को बंद कर सकते हैं। बहुत बेसिक चीज़ है, लेकिन जो लोग कंप्यूटर यूज़ नहीं करते हैं ज़्यादा वो लोग इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। तो ये तीनों तरीके हैं और सिर्फ एम एस वर्ड की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर। अगर आप लोगों का एम एस पावर पॉइंट पूछा जाता, ठीक है, पावर पॉइंट होता या एक्सेल होता या कोई और प्रोग्राम होता, तो ऑल्ट प्लस एफ फोर से इवन आप लोग कंप्यूटर भी बंद कर सकते हैं। ये शॉर्टकट की होती है। When you save, uh, to this, your data will remain intact even when the computer is turned off. तो यहाँ पे क्या आप लोगों का कि जो आप इसको सेव कर देंगे, when you save to this, आप लोग ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या है आप लोगों का सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस। तो अभी हमने सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस क्या पढ़ी थी, पेन ड्राइव पढ़ी थी, ठीक है। तो अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा इजी वे में इसे बताऊं हिंदी में कि आपका डेटा जो है वो इंटैक्ट रहेगा जब कंप्यूटर टर्न ऑफ हो जाएगा। मीन्स आपने कोई चीज़ क्या की, कंप्यूटर से आप लोगों ने सेकेंडरी डिवाइस में कर दी है। तो सेकेंडरी डिवाइस मैंने आप लोगों को बताया पेन ड्राइव, ठीक है। तो पेन ड्राइव में अगर आपने कोई इन्फॉर्मेशन सेव कर दी है तो उसके बाद आप कंप्यूटर को क्या कर लेंगे, टर्न ऑफ कर लेंगे, बंद कर लेंगे, तो जो इन्फॉर्मेशन है वो सेव रहेगी। चलिए सेकेंडरी एजुकेशन, सेकेंडरी जो आप लोगों का क्या है, मेमोरी डिवाइस है, वो आपकी चिप भी होती है। आप लोग इसे चलो कंप्यूटर से हटा के अगर आप मोबाइल से समझने की कोशिश करें इसको, कि जो आप नॉर्मल लैंग्वेज में हम मेमोरी कार्ड को क्या कहते हैं, चिप कह लेते हैं। तो अगर आपने क्या किया है कि मोबाइल का कोई डेटा अगर अपनी चिप में या मेमोरी कार्ड में सेव कर दिया है, तो आप अगर मोबाइल को क्या कर लेंगे, टर्न ऑफ कर लेंगे, बंद कर लेंगे, तो भी क्या रहेगा, वो मेमोरी कार्ड में सेव रहेगा। इस तो यही चीज़ यहाँ पर पूछी जा रही है। सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस में अगर आप कोई भी चीज़ को सेव करते हैं तो वो इवन कंप्यूटर हो, मोबाइल हो, क्योंकि मोबाइल भी एक कंप्यूटर का ही पार्ट का एक हमको कह सकते हैं मिनिएचर फॉर्म है, छोटा फॉर्म है। The two major types of computer chips are, दो तरह के क्या होते हैं आप लोगों के कंप्यूटर चिप्स होती हैं, उनमें पहला होता है आपका माइक्रो प्रोसेसर, दूसरा होता है आपका primary memory. Next is storage media such as a CD red read and write information using the laser beam of red light. जो सीडी आप लोगों ने देखा होगा तो अगर आप उसे घुमा कर भी देखेंगे तो आप लोगों को इस तरह से कलरफुल चीज़ें उसमें दिखाई देती है। तो जो कलरफुल होती हैं चीज़ें उन्हें अगर हम टेक्निकल लैंग्वेज में बोले तो वो जो कलरफुल चीज़ें हैं उसे हम कहते हैं a laser beam of red light. इसके बाद है आपका magnetic disc are the most popular medium of direct access and sequential access. काफ़ी टेक्निकल वर्ड हैं तो इन्हें आप रहने दे सकते हैं क्योंकि आपका इतना लेवल पे क्वेश्चंस यहाँ पर नहीं पूछे जाएंगे। A removable magnetic disc are hold that holds information that is called floppy disk. मैंने काफ़ी बार आप लोगों को इसका डायग्राम भी बना के दिखाया था। फ्लॉपी डिस्क आज की डेट में यूजुअली यूज़ नहीं होती हैं, लेकिन आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये क्या होता है, आपका मैग्नेटिक डिस्क होती थी और uh, इसमें क्या किया जाता था, मेमोरी को रखा जाता था। तो मेमोरी डिस्क हो गया आपका, चिप, चिप हो गई आपकी, या आपका पेन ड्राइव हो गई, ये सारी चीज़ें आप लोगों की सेकेंडरी डिवाइस में आती हैं। उसके बाद आता है डैश यूजेस लेज़र टेक्नोलॉजी। तो जो लेज़र टेक्नोलॉजी है वो किस में यूज़ होती है, सी डी रोम में। मीन्स जो हम सी डी बोलते हैं, यूजुअली मूवी की सी डी, गाने की सी डी, जो भी चीज़ें होती हैं उन्हें C D ROM technical language में बोला जाता है। तो उसमें लेज़र टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है। जैसे हमने देखा फ्लॉपी डिस्क में मैग्नेटिक, अ, जो चीज़ें होती हैं उनका यूज़ होता है। A computer works on dash number system. जो कंप्यूटर है वो आपका बाइनरी सिस्टम में, बाइनरी सिस्टम की, अ, को यूज़ करके चीज़ों को करता है। याद रखिए बाइनरी सिस्टम को। तो कंप्यूटर हमेशा किस पे काम करेगा, बाइनरी नंबर सिस्टम पे काम करता है। Missing slot covers on a computer can use overheat. तो यूजुअली जो स्लॉट होते हैं कंप्यूटर में तो उसमें इस तरह के छेद बने होते हैं, या किसी भी तरीके से कोई, अ, स्पोर्ट्स हो सकते हैं, प्लेस बना होता है। तो अगर उन पे हमने ठीक से कवर नहीं रखा है उसको, तो वहाँ क्या होगा, धूल वगैरह चली जाएगी, वो चीज़ बंद हो जाएगी। तो उससे क्या होता है, ओवर हीट होता है कंप्यूटर या लैपटॉप, और फाइनली वो कंप्यूटर काम करना बंद कर देता है। Which of the following is the storage area within the computer itself which holds data only temporarily as the computer process instruction? तो ये होता है आपका मेन, मेन मेमोरी। तो मेन मेमोरी का काम होता क्या है कि जो डेटा है उसे टेम्पररी, अ, होल्ड करता है और कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देता है। A dash is a computer attached to the internet that runs a special web server software and can send web pages out to other computers over the internet. तो उसे हम कहते हैं वेब सर्वर। वेब सर्वर का काम होता क्या है कि कोई भी जो वेब पेजेस हैं उनको अलग-अलग वेब पेजेस को हम क्या करते हैं, वेब सर्वर, ठीक है। तो सर्वर अगर हम, अ, हिंदी में इसे जानने की कोशिश करें तो वेब सर्वर आप कह सकते हैं कि एक जगह, एक प्लेस पे से सारी जितनी वेबसाइट्स हैं, वेब पेजेस हैं, ठीक है। जैसे आप लोगों का कोई भी डॉट कॉम से डॉट कॉम, मैंने पिछले वाले वीडियो में भी आप लोगों को बताया था, डॉट कॉम हो सकता है, डॉट इन हो सकता है, ठीक है, डॉट एजुकेशन हो सकता है, डॉट यू के होता है। इस तरह से आप लोगों की वेबसाइट्स बनती है। तो अलग-अलग जो वेबसाइट हैं उनको प्लेटफॉर्म देता है, अलग-अलग जगह क्या करता है वो इन्फॉर्मेशन को सेंड करेगा। तो ये जो प्लेस है ये आपका क्या होता है, सर्वर होता है। तो कंपनीज में भी अपने इंडिविजुअल सर्वर होते हैं जो पूरी कंपनी में काम करते हैं। Which of the following is a storage device? इनमें से स्टोरेज डिवाइस कौन-कौन सी हैं? तो मैंने कहा ये भी फ्लॉपी डिस्क भी है, तो फ्लॉपी डिस्क मैंने आप लोगों को बना के भी दिखाई है। आप लोग इन्हें इंटरनेट पे अगर सर्च करेंगे तो आप लोगों को पिक्चर भी इसकी दिख-, दिखाई देगी। हार्ड डिस्क ड्राइव, ये भी आपकी क्या है, हार्ड डिस्क ड्राइव होती है आप लोगों की।
जिसमें आप इंफॉर्मेशन कर सकते हैं। ऑप्टिकल डिस्क जो आप लोगों ने सीडी या डीवीडी देखी होंगी, ये चीज़ें हैं। लेकिन सारी चीज़ें अलग अलग उस पर क्या करती हैं, काम करती हैं, सिद्धांत पे काम करती हैं। यहाँ पे जो ऑप्टिकल है, यहाँ पे आपको लेज़र पे डिपेंड करती हैं। ये फ्लॉपी डिस्क जो है वो मैग्नेटिक उस पर स्टोरेज पर करेगी, ये मैग्नेट से रिलेटेड होती हैं। और हार्ड डिस्क जो होती है ये स्लॉट्स बने होते हैं उसके अंदर। नेक्स्ट जो है आप लोगों का, in M S Word for what does ruler help. जो रूलर बना रहता है, अगर आप पेज आप लोगों को इस तरह से पेज मिलेगा, उसमें जब कंप्यूटर पे खोलेंगे आप तो यहाँ पे एक आपको स्केल टाइप मिलेगी। स्केल मीन्स जिसे हम पटरी बोलते हैं जनरली जनरल लैंग्वेज में, तो यहाँ पे आप लोगों को स्केल बनी होती है। तो उससे हम करते क्या हैं, ठीक है। तो जो रूलर है उसका काम ये है कि वो इंडेंट्स बना सकते हैं हम वहाँ पे, मीन्स जो हम हेडिंग वगैरह बनाते हैं उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। To change page margin, page का जो मार्जिन है, पेज का जो साइज़ है उसे छोटा बड़ा कर सकते हैं। और टैब्स कर सकते हैं। टैब्स आ, किस काम आता है, जैसे मुझे एक लाइन लिखनी है, सपोज कीजिए यही पेज में यहीं पर आ, रूलर मैंने सेट किया था, ठीक है। तो इसके लिए क्या होता है कि हम देखते हैं कि ये जो देखिए आप 75 थोड़ा इधर है और ये बाकी चीज़ें यहाँ पर मैंने यूज की हैं। तो हम इंडेंट्स सेट करते हैं, पेज मार्जिन सेट करते हैं, टैब्स सेट करते हैं। टैब्स का मतलब होता है कि सपोज कीजिए मुझे यहाँ तक मैंने टैब सेट कर लिया, तो मैं जब एंटर मारूंगा तो वो इतनी दूर पर जाकर ही रुकेगा। तो मुझे अगर कोई लिस्ट बनानी है तो आ, किसी पेज में लिस्ट बनानी है तो हम कर सकते हैं इजीली। तो रूलर, रूलर मीन्स होता है पटरी और वो पेज के ऊपर होती है, तो हम यूजुअली इसे मार्जिन सारी चीज़ों के लिए यूज करते हैं। The default header for the worksheet is, यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट हेडर होता है किसके लिए, वर्कशीट। अब वर्कशीट आपके किसका है पार्ट, वर्कशीट आपका एम एस एक्सेल का है। सीधे यहाँ आ जाते हैं, आप लोगों को यहाँ पे बताता हूँ। M S Excel is widely use for worksheet in a computer application. मैंने कहा अगर आपको कोई भी गणना करनी है, कोई कैलकुलेशन करना है, मैथमेटिकल कोई काम करना है, तो आप वर्कशीट में करेंगे। वर्कशीट किसका है, आप लोगों को एम एस एक्सेल का है। एम एस एक्सेल किसका पार्ट है, आपका एम एस ऑफिस का। तो एम एस ऑफिस की जब बात आएगी तो एम एस ऑफिस में आपको तीन चीज़ें याद रखनी है। पहला क्या हो गया, एम एस वर्ड। अब क्योंकि ये किसने बनाया है, माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया है, इसलिए इसको आप एम एस वर्ड कहेंगे। एम एस पावर पॉइंट, ठीक है, पावर पॉइंट। और तीसरा आ जाता है आपका एम एस एक्सेल, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें आ गई आपकी, ये आपका पावर पॉइंट में है। तो तीनों चीज़ें यहाँ हम फाइल बनाते हैं, जो मैंने ये बनाया है। पावर पॉइंट में एनिमेशन होता है और एक्सेल में क्या बनती है, वर्कशीट्स बनती हैं या मैथमेटिकल चीज़ें होती हैं। ये चीज़ें आप लोगों को दिमाग में होनी चाहिए, धीरे धीरे डेवलप हो जाएंगी। उसके बाद आता है एक आता है आपका ट्रोजन हॉर्स। ट्रोजन हॉर्स क्या होता है, ट्रोजन हॉर्स एक तरह का वायरस है सिंपली, ठीक है। तो ट्रोजन हॉर्स बहुत ही आ, खतरनाक वायरस हम उसे बोल सकते हैं कि कंप्यूटर को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देता है। What is the name of the virus that fool a user into downloading and executing by them by pretending to be useful application. तो ट्रोजन हॉर्स का होता क्या है, आप लोगों ने देखिए, जब आपके सेल फोन की बात आती है तो मोबाइल में आपको कई कई बार ऐसे ऐड दिखाई देते होंगे कि इस चीज़ को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है, डाउनलोड कर लीजिए। तो आप लोग क्या करेंगे, अगर आप लोगों को दिखेगा तो कि ये एक एक तरह की वीडियो है, ठीक है, तो आपको लगेगा कि ओके ये एक वीडियो है, मुझे ये डाउनलोड करनी है। लेकिन जब आप उसे डाउनलोड करेंगे तो आपको बेवकूफ़ बना देगा, ठीक है, और कुछ और ही उसमें सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा और फिर फाइनली आपका जो सिस्टम होगा या फ़ोन होगा वो काम करना बंद कर देता है या स्लो हो जाता है। तो ट्रोजन हॉर्स का काम क्या होता है, वो किसी को फूल करना, ठीक है, डाउनलोडिंग या एग्जीक्यूटिंग और चीज़ें एग्जीक्यूट कर देता है। तो याद रखिएगा Trojan horse. Software you can use to create budget is called. जहाँ हम क्या बनाते हैं, अपना बजट बना सकते हैं, उसके लिए हम स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं। The dash key and the dash key can be use to combine other keys to perform shortcuts. And मैंने कहा था आपको कि जो कंट्रोल और ऑल्ट और शिफ्ट तीन चीज़ें होती हैं, इसमें शिफ्ट भी हम कर सकते हैं, ठीक है। इनको हमने पहले फर्स्ट क्वेश्चन था हमारा कि इनको हम मॉडिफायर कहते हैं, ठीक है। तो मॉडिफायर की तरफ पूछा जा सकता है कि ये कीज़ कौन सी होती है मॉडिफायर। बोला जा सकता है कि कॉम्बिनेशन बना के हम, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कंट्रोल एक्स जो होता है वो आप लोगों का क्या होता है, कट होता है, या ए से कंट्रोल ए जो होता है आप लोगों का वो आप लोगों का ऑल सेलेक्ट होता है। इस तरह से ए से लेकर जेड तक आप कुछ भी शॉर्टकट की बना सकते हैं। किसकी हेल्प से बनाएंगे, कंट्रोल प्लस ऑल्ट। इसलिए हमने मॉडिफाई किया, उस की को क्या कर दिया, की मीन्स होता है जो ए बी सी डी लिखा रहता है उसको हम कंप्यूटर की लैंग्वेज में की बोलते हैं, राइट। तो जब भी जो लोग बेसिक से अभी स्टार्ट कर रहे होंगे कई लोग, तो की का मतलब क्या है, की कंप्यूटर की जो कीबोर्ड होता है उस कीबोर्ड इसीलिए बोलते हैं क्योंकि उसमें कीज़ होती है। की का मतलब कोई भी एक बटन, ठीक है, सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं बटन, ठीक है। तो जितने बटन होते हैं, जितने कीज़ होती हैं, उनको हम आ, अगर ऑल्ट और कंट्रोल और शिफ्ट के साथ दबाएंगे तो आप लोगों को क्या होंगी, नई नई चीज़ें बनती हैं, इसलिए हम इसको मॉडिफायर भी बोलते हैं। Website address is unique name that identifies a specific dash web. तो क्या होता है, आप लोगों का वेबसाइट का एड्रेस होता है वो वेबसाइट को बताता है। वेब वेबसाइट एड्रेस या वेब एड्रेस इसको बोला जाता है। तो जैसे आप लोग अगर मेरी दो वेबसाइट हैं, कोजी स्टडी डॉट कॉम भी एक वेबसाइट बनाई थी मैंने, और उसके अलावा जो अभी जो हमारी चल रही है वो है हमारी नई बेस्ट नोट ट्यूटोरियल। तो बेस्ट नोट्स ट्यूटोरियल जो है इस वेबसाइट पर आप लोग क्या कर सकते हैं, ट्यूटोरियल डॉट कॉम, इस पर अगर आप विजिट करेंगे तो आप लोगों को, को हमारी जो चीज़ें हैं वो वहाँ पर मिलती है। तो आप लोग देख सकते हैं कि क्या है कि जो वेबसाइट है उसके पास एक क्या होता है, वेब एड्रेस होता है, सिंपल सी बात। ओके, और मैंने आप लोगों को बताया कि जो वेबसाइट होती है dot com, dot in, dot E D U, dot U K, इस तरह से वेबसाइट्स का एड्रेस होता है। Programs designed specifically to address general purposes, purpose applications and special purpose applications are called. उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। जितने भी क्या होते हैं सॉफ्टवेयर होते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ही हम कंप्यूटर यूज करते हैं। कोई भी प्रोग्राम डिजाइंड कंप्यूटर के लिए कोई प्रोग्राम डिजाइंड है तो उसे हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहेंगे, या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर किसे कहेंगे? जो प्रोग्राम डिजाइंड होगा। The Germans call this the spider monkey and the Italian call it snail. Which symbol is this? तो आप लोगों को ये याद रखना है। एट, हम इसको कहते हैं एट द रेट। तो इसे अगर हम जर्मन लैंग्वेज वाले क्या कहते हैं इसको, आप लोगों का है स्पाइडर मंकी, ठीक है, आप लोगों का स्पाइडर मंकी, और इटालियन बोलते हैं इसको स्नेल। तो ये सिंबल क्या है आप लोगों का, एट द रेट, जिसे हम एट द रेट बोलते हैं। Digital computers use dash system to encode data and programs. तो डिजिटल कंप्यूटर के अंदर अगर हम कोई भी प्रोग्राम बनाना है तो हम बाइनरी सिस्टम का यूज करके ही करते हैं। कोई भी हमें उन्हें इंस्ट्रक्शन देना है किसी कंप्यूटर को तो। Param, Param was developed by, Param एक सुपर कंप्यूटर है जो इंडिया का है और इसे किसने डेवलप किया था? ये सी डैक ने किया था। Which of the following menu type is also called a drop down menu? इसको पुल डाउन भी कहा जाता है। तो दो चीज़ें आती हैं, पुल डाउन या ड्रॉप डाउन। आप क्या होता है, जैसे कंप्यूटर में इस तरह से आप हमारी वेबसाइट्स पे भी जाएंगे तो आप लोगों को दिखेगा कि यू जी सी नेट, ठीक है, यू जी सी नेट। अब मुझे क्या करना था कि यू जी सी नेट के अंदर जो courses थे हमारे कि लिटरेचर वगैरह, तो आप जब यू जी सी नेट पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों को नीचे वन टू थ्री फोर इस तरह से courses दिखाई देंगे नीचे को। तो इसी को हम ड्रॉप डाउन मेन्यू भी बोलते हैं या उसको पुल डाउन मेन्यू भी बोलते हैं। आप किसी भी वेबसाइट में जाएंगे आप लोगों को ये चीज़ें मिल जाएंगी। Sometimes something which has easily understood instruction is said to be dash analog data. तो हम क्या कहते हैं कि जब हम, अ, कोई इंस्ट्रक्शन है उसे हम क्या कहते हैं, एनालॉग डेटा कहते हैं, जिसे हम इजीली अंडरस्टूड कर सकते हैं। By default a real number is treated as float. अगर हम सिंपली आपको बस इतना याद रखना है, जो रियल नंबर है उसे हम फ्लोट से, अ, ट्रीट करेंगे, अदरवाइज बहुत टेक्निकल चीज़ें हो जाएंगी। Compatibility is regarding to computers refers to, जो कंपैटिबिलिटी वर्ड है कंप्यूटर में, वो किस चीज़ के लिए यूज़ होता है? तो कंपैटिबिलिटी का मतलब होता है compatibility software running with other previously installed software, कि जो इसकी कैपेसिटी क्या है, इसकी जो है क्षमता कितनी है, जो आपके कंप्यूटर है। अगर कंप्यूटर कंपैटिबिलिटी की बात करें तो उसकी हम कैपेसिटी की बात कर रहे हैं। Dash hard drives are permanently located inside the system unit and are not designed to be removed unless they, they need to repaired or replaced. तो जो इंटरनल होता है, कोई भी अगर इंटरनल आपका सिस्टम यूनिट में है तो उसे हम क्या नहीं करते, रिमूव नहीं करते जब तक कि उसको रिपेयर ना किया जा सकता है। एक्सटर्नल चीज़ों को आप रिमूव कर सकते हैं, जैसे आप इवन आप जैसे माउस को हटा देंगे तो आप पूरा काम बिना माउस के भी कर सकते हैं कंप्यूटर में। Delayed payload of some viruses is also called as bomb. तो कई बार क्या होता है कि जो वायरस होते हैं उन्हें हम बॉम्ब भी कहते हैं। वो क्या करते हैं कि डिले कर देते हैं चीज़ों को, जैसे आपका फ़ोन जो है वो हैंग होना शुरू हो जाए। Main storage is also called memory, और जो मेन स्टोरेज है उसे हम मेमोरी भी कहते हैं। नेक्स्ट इज, ये आप लोग सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं। Which type of memory holds only the program and data that this CPU is presently processing, तो आपका है यहाँ पे रैम। तो ये किस तरह की रैम की जो मेमोरी होती है उसमें किस तरह की रैंडम एक्सेस मेमोरी इसको कहा जाता है। तो जो सीपीयू अभी अगर प्रोसेस कर रहा है प्रेजेंटली तो वो सारा जो प्रोग्राम होगा वो रैम के अंदर ही होगा। इसके बारे में हम पिछली वीडियो में बात कर चुके हैं। Which of the following is the largest unit of storage, ये काफ़ी बार पूछा जाता है तो मैं आप लोगों को इसे सीक्वेंस से बता देता हूँ। तो आपका सबसे होता है, सबसे छोटा जो होता है होता है केबी, फिर होता है आपका एमबी, फिर होता है आपका जीबी और फिर होता है आपका टीबी। ठीक है, तो किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट और टेराबाइट। तो ये आपका क्या है, सीक्वेंस है, आप लोग इसे याद रख सकते हैं। के एम जी टी, के एम जी टी करके याद रख सकते हैं। और सिंपली देखिए, सबसे छोटी जो आप फोटो वगैरह खींचते हैं वो के बी में आ जाती है। फिर आजकल जो बड़े कैमरा है वो एम बी में भी बना रहे हैं। फिर उसके बाद आपकी जो मेमोरी होती है वो जी बी आप लोगों को याद होगा, और टी बी काफ़ी लोग जानते नहीं हैं क्योंकि इतनी बड़ी मेमोरीज यूजुअली वही रखते हैं जिनके पास यूजुअली ज़्यादा मूवीज़ होती हैं, या आप हार्ड डिस्क जो होती है बड़ी, उसमें इतनी बड़ी मेमोरी में मिलता है। Which of the following is not purely output device, इसमें से जो आउटपुट डिवाइस नहीं है, तो आउटपुट का आउट देखिए इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस दो तरह के होते हैं। इनपुट डिवाइस मीन्स कंप्यूटर के अंदर कोई चीज़ हम इंफॉर्मेशन डाल रहे हैं, आउटपुट डिवाइस मीन्स कंप्यूटर से बाहर कोई चीज़ आ रही है। तो प्लॉटर है, स्पीकर है और प्रिंटर है, तीनों ये क्या है आप लोगों के आ, आउटपुट डिवाइस हैं। इसमें कौन सी नहीं है, स्क्रीन को हम आउटपुट डिवाइस में नहीं कर सकते हैं। और लेकिन यहाँ पर देखिए एक्सप्लेनेशन में एक और चीज़ मैंने लिखी है, वो है आप लोगों को कि जो टच स्क्रीन होती है, टच स्क्रीन आपकी आउटपुट और इनपुट दोनों डिवाइस का काम करती हैं। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है। Most application software today comes with interface called graphical user interface. और जो आजकल के जितने भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, ऐप होते हैं, वो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस उनका होता है। The dash is a box that houses the most important part of computer system. तो सिस्टम यूनिट होता है, किसी भी कंप्यूटर के अंदर जो सिस्टम यूनिट होता है उसमें सारे इंपॉर्टेंट जो पार्ट होते हैं कंप्यूटर के वो सिस्टम यूनिट में ही होते हैं। Two devices are in network if are in an, uh, are in network if a process in one device is able to exchange information with the process of another device. Just leave this one. Properly arranged data is called information. Computer की लैंग्वेज में अगर हमने किसी डेटा को बहुत अच्छे से अरेंज करके रखा है तो उसे हम इंफॉर्मेशन कहेंगे। Markup text tell the web browser how to display the file. अब ये जो मार्कअप टेक्स्ट है ये आप लोगों का जो वेब पेज बनाने की लैंग्वेजेस हैं उनका उनका हिस्सा है, तो आप लोगों को याद रखना है जो मार्कअप टेक्स्ट होते हैं वो how to display the file इसका काम करते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डेप्थ हो जाएगा। So we can leave it. And, uh, now the last question for this, uh, for this video, the common name for the crime of stealing password is called spoofing. और स्पूफ जो बोला जाता है, अगर आप किसी का पासवर्ड चोरी कर देते हैं तो उसे आप लोग स्पूफ वर्ड यूज़ करते हैं। तो इसी के साथ हमने पूरे हंड्रेड क्वेश्चन, uh, कर चुके हैं हम कंप्यूटर से related. We will be doing other, uh, question and answers in this way, so give at least, uh, 10 to 15 minutes for these files. Uh, you can go through, and definitely we will complete the whole computer syllabus of your screening with these files. So see you in next video. Bye bye, take care.